वैसे तो आपको पता ही है अगर आप अंग्रेजी बोलना सीखना चाहते हैं तो यह इस चीश पर डिपेंड करता है कि आपकी sentence structure में कितनी पकड़ है आपकी vocabulary कितनी strong है So इस वीडियो में मैंने English के कुछ ऐसे ही words लिये हैं जो आपको पता होनी चाहिए वीडियो को लाज सक देखते रहे है क्योंकि आपको कुछ नहीं जरूर सीखने को मिलेगा So guys हमने केंड वाचिंग लाइट में फ्लो विदाव डाने फॉर्दर डू लाइट चाहिए वीडियो First word है trickle इसका मतलब होता है बून बून करके टपकना Example है रसोई के नल से पानी बून बून करके टपक रहा है Water is trickling from the faucet of kitchen Water is trickling from the faucet of kitchen उसकी आँखों से आँसों टपक रहे हैं Tears are trickling from his eyes Next word है immortal अमर या फिर ना मरने वाला Example है यहाँ कोई भी अमर नहीं है No one is immortal here इंसान का शरीर खतम हो जाता है लेकिन आत्मा अमर रहती है Humans body dies but soul remains immortal Humans body dies but soul remains immortal अगला word है anxiety घबराहट, चिंता Example है तुम्हें घबराहट क्यों हो रही है Why are you feeling anxiety? Why are you feeling anxiety? तुमारी घबराहट बढ़ती ही जा रही है Your anxiety is going to increase Your anxiety is going to increase Elongate लंबा करना या लंबा बनाना अपनी बातों को लंबा मत करो Don't elongate your talks Don't elongate your talks उसने अपने भाशन को जान बुच का लंबा बनाया He elongated his speech deliberately He elongated his speech deliberately Ensure, पक्का करना या फिर सुनिश्चित करना पहले पक्का कर लो कि तुम्हें करना क्या है Ensure first that what you have to do Ensure first that what you have to do उससे बात करने जब पहले तुम्हें सुनिश्चित कर लेना चाहिए You should ensure before talking to her Prevalent प्रचलित या फिर आप famous भी बोल सकते हैं यहाँ पर English बहुत प्रचलित है English is prevalent here English is prevalent here यहाँ पर आजकल यहाँ बिमारी बहुत प्रचलित है This disease is more prevalent here nowadays Lesson कम करना यहाँ धवाई तुमारे सर्दद को कम कर देगी This medicine will lessen your headache This medicine will lessen your headache दर्द को कम करने के लिए डॉक्टर ने मुझे इंजेक्शन लगाया यह एक phrasal verb है जिसका मतलब होता है पीछे पढ़ना या फिर किसी के पीछे रहना मैं पैसो के पीछे नहीं भागता हूँ I don't run after money उसका पीछा मत करो Don't be after her Don't be after her Rattle खड़ खड़ाना या फिर किसी चीज को जोर जोर से हिलाना हवा से खिड़कियां खड़कडा रही हैं Windows are rattling due to wind Windows are rattling due to wind उसने घुसे में बन दरवाजे को जोर जोर से खड़कडाना शुरू कर दिया He started rattling the log door in anger Pant up मन में दबी हुई मन में दबी हुई अपनी भावनाओं को बाहर निकालो Take out your pant up feelings Take out your pant up feelings Addicted आदी होना या फिर किसी चीज़ की लग जाना वह सिगरेट पीने का आदी हो गया है He is addicted to smoking He is addicted to smoking मैं इसका आदी नहीं होना चाहता हूँ I don't want to be addicted to it I don't want to be addicted to it Get to know या फिर आप यह भी बोल सकते हैं Come to know दोनों की meaning same ही है जिसका मतलब होता है पता लगना या फिर किसी चीज़ को यह बार में जानना मुझे इसके बारे में कल ही पता चला मुझे अपमानित महसूस हुआ जब उसने मुझ पर हसा I felt humiliated when he laughed at me हमें किसी को नीचा नहीं दिखाना चाहिए या फिर अपमानित नहीं कहना चाहिए we should not humiliate anyone sympathy, सहमती या हमदर्दी मुझे तुमारी हमदर्दी नहीं चाहिए I don't need your sympathy मुझे उसके लिए कोई हमदर्दी नहीं है I don't have much sympathy for him या फिर आप लड़के के लिए बोल सकते हैं I don't have much sympathy for him word of cash नोटो की गड़ी example है नोटो की गड़ी दो बारा गिन लो count again the word of cash count again the word of cash नोटो की गड़ी संभाल कर रखो store the word of cash store the word of cash ancestral इसका मतलब होता है आप बाप दादाओं के जमाने का या फिर आप पैत्रक भी बोलते हैं मुझे बाप दादाओं की जमीन से कोई भी हिस्स नहीं मिला I didn't get any share in ancestral property I didn't get any share in ancestral property For instance माना या फिर उधारान के लिए English में for example भी बोल सकते हैं माना वह घर पर नहीं है अब तुम क्या करोगे For instance He is not at home What would you do now? For instance He is not at home What would you do now? माना उसने तुमारा प्रस्ता सुएकार नहीं किया For instance She didn't accept your proposal For instance She didn't accept your proposal Impose थोपना या फिर किसी पर किसी चीज का बोश जालना मैं आपर अपनी इच्छा नहीं थोप सकता I can't impose my will on you I can't impose my will on you मैं आपर इस काम का बोश नहीं डाल सकता I can't impose this work on you I can't impose this work on you In a while थोड़ी देर मैं थोड़ी देर में घर वापस आ जाऊंगा I will come back home in a while I will come back home in a while मैं थोड़ी देर में इस्कूल के लिए निकलूंगा I will leave for school in a while I will leave for school in a while Chill out मजे करना आजकल मैं कोई tension नहीं ले रहा हूं I am chilling out these days I am chilling out these days Tension मतलो train हमें छोड़ कर नहीं जाएगी Chill out Train will not leave us Chill out Train will not leave us He is fumbling something in Almira He is fumbling something in Almira So that's it guys for this video I hope आपको वीडियो पसंद आई होगी अगर आपको वीडियो पसंद आई तो Hit the like button and subscribe my channel आपको वीडियो कैसे लगी Let me know in the comment section below Thanks for watching this video friends Jai Hind Thank you Thank you